इस वीडियो में आपको टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4 ऐसे बहुत सा टाइप मिलेंगे तो हर एक टाइप को सीखके जरूर जाएगा क्योंकि हर एक टाइप आपके लिए इंपोर्टन है आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टन है तो वीडियो को बीट में बिलकुल छोड़के मच जाईएगा वीडियो को end तक देखिएगा तो आपको हरे एक चिस समझ में आएगा सबसे पहरे देखे आप type 1 के sum दिया है जब ऐसे sum exam में आ जाए देखे पहले type में plus plus लिया है मैंने ध्यान देखे देखे क्या करोगे जब भी ऐसे root root में समाएंगे और infinity होगा आपको तो क्या करना है यह number का ऐसा factor करना है जिसका difference जो है 1 आ जाए आपको बताना देखे 2 है तो 2 को अगर factor करोगे तो क्या होगा देखे 2 1 जा 2 तो 2 1 जा 2 होगा तो इसका difference कितना होगा देखे 1 का difference होगा तो क्या करोगे देखे plus दिया है plus दिया है तो बड़ा जो होगा वो ही आपका answer हो जाएगा 2 आपका answer हो गया है अगर minus दिया होता तो छोटा आपका answer हो जाता है इसके लिए आपको देखें हम लिख देता हूं मैं plus मतलब plus मतलब big और minus मतलब small लिख देता हूं इसके लिए trick देता हूं देखिए plus plus मतलब क्या हर एक चीज जुड़ते जुड़ते जाएगा तो वह चीज बहुत बढ़ा हो जाएगा तो बड़ा number मतलब plus हो जाएगा और minus मतलब क्या ज़िए घटते जाएगा मतलब हर एक चीज़ कम होते जाएगा और हर एक चीज़ कम होते जाएगा तो क्या हो जाएगा वो चीज़ छोटी हो जाएगी इससे क्या याद रहेगा आपको plus मतलब बड़ी चीज और minus मतलब छोटी चीज clear हो गया तो चलिए यह start करते है second समय start करते है यहाँ पर 12 दिया है तो क्या करोगे ऐसा factor करोगे जिसका difference हमाई सा 1 आना चाहिए तो देखिए यहाँ पर मैं 12 लिखता हूँ यहाँ पर इसका factor करता हूँ तो इसका answer क्या होगा 4 आपका answer हो जाएगा अब देखिए इसे solve कीजिए बिना pen paper के solve कर सकतो ऐसा trick लेकिया हो देखिए 72 दिया है तो 72 का ऐसा factor करोगे जिसका difference 1 आना चाहिए तो क्या करोगे 9, 8 जा 72 और 9 और 8 के बीच में difference मतलब difference मतलब होता answer क्या है 1 का answer है ठीक है 1 तो अब क्या करोगे देखिए यहाँ पर plus दिया है तो बड़ा number ही आपका answer हो जाएगा तो यहाँ पर answer क्या हो जाएगा 9 आपका answer हो जाएगा इसको solve कीजिए देखिए यहाँ पर 110 दिया है और plus दिया है dot dot infinity दिया है तो क्या करो के simple logic के 110 करेंगे हम लोग और उसके बाद ऐसा factor करेंगे जिस factor का difference जो है वो 1 आना चाहिए तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं 10 11 जा या 11 10 जा 110 होता है और इन दोनों का difference आप बिलकुल एक stress मत लिजे देखिए एक चीज़ आपके दिमाग में आएगा 10-11 करेंगे 11-10 करेंगे यह दिमाग मत रखिए इन दोनों का difference कितना है एक का difference है तो यहाँ पर 1 लिखेंगे clear हो गया अब यहाँ पर plus दिया है तो बड़ा वाला ही answer हो जाएगा तो इसका answer क्या होगा 11 इसका answer होगा तो यह type 1 में जो plus के sum आते हूँ आपको सिखा दिया है सिर्फ और सिर्फ क्या किया है मेरे sign को change कर दिया जिससे आपका concept एकदम clear हो जाए आपको याद रखना है big मतलब देखिए plus करना है और small मतलब देखिए minus करना है इस चीज को ध्यान रखना है जिससे क्या होगा बिना pen paper क्या solve कर सकते हो आप देखिए आप 2 दिया है तो क्या हो गया है यहाँ पर 12 है तो 12 का ऐसा factor करिए जिसका difference हम ऐसा 1 आना चाहिए तो 4 थ्रीजा 12 करेंगे इसका difference 1 आएगा इसका difference 1 आएगा ठीके लेकिन minus दिया है तो क्या होगा minus मतलब small तो छोटे नंबर को आप answer समझ लोगे clear हो गया अब देखिए 72 तो 72 का ऐसा factor करेंगे जिस इसका difference जो है factor का 1 आना चाहिए तो 9,8 जा 72 इन दोरों का difference करोगे आप minus करोगे तो 1 आजाएगा clear हो रहा है और यहाँ पर minus दिया है तो छोटा वाला ही answer हो जाएगा इसका answer 8 हो जाएगा यहाँ पर 110 दिया है तो 110 को ऐसा factor करिए तो 11,10 जा 11,10 जा कितना होगा 11,10 जा 110 होग और इनका difference कितना होगा 1 होगा clear हो रहा है और यहाँ पर minus दिया है तो छोटा वाला ही आपका answer हो जाएगा तो देखे टाइप 1 में plus सिखा दिया टाइप 2 में आपको मैंने minus सिखा दिया अब बार यह multiply होगा तो क्या होगा आईए सीखते हैं तो चलिए दोसा आपके लिए टाइप 3 में इस तरह के sums आते हैं आपको याद रखना देखिए जब भी multiply होगा और साथ ही साथ देखिए infinity का sign होगा तो आपको क्या करना है ऐसा question है एक second में swallow हो सकता है एक second भी ज्यादा बोल दिया हमें उससे कम time में swallow हो सकता है आपको धिया रखना है जब भी multiply में होगा और infinity होगा तो आपका answer पता क्या होगा exactly वही होगा हो गया वह answer तो इसका answer क्या होगा 7 होगा इसका answer क्या होगा 2 होगा 13 होगा हो गया आपका answer जब भी multiply form में हो और infinity आए तो आपका वही answer हो जाता है अब आपके दिमांग में सवाल आएगा कि infinity नहीं हो तो तो क्या करेंगे हम लोग तो उसके लिए हम लोग देखिए और एक टाइप लेंगे चलिए शुरू करते हैं अब आपके लिए हो देखिए टाइप फो लिखिया हो टाइप फोट डिफिकल्ट है आपको ध्यान से सीखना होगा यहाँ पर क्या दिया देखिए इंफिनिटी निकाल दिया है स्क्वैर रूट है जब स्क्वैर रूट होगा तो यहाँ पर टू लिखोगे आप अगर यहाँ पर क्यूब रूट होता तो यहाँ पर थ्री लिखते हैं अगर फोथ रूट होता तो यहाँ पर आप फो लिखते हैं क्लियर हो रहा है आगे बढ़ते हैं और देखिए यहाँ पर 1 करूंगा उसके बाग क्या करूंगा 2 power 0 कर लूँगा clear हो रहा है अब क्या करती है ऐसा क्यों किए अगर 2 power 4 होता तो यहां पर 2 power 3 करते और 0 तब जाते clear हो रहा है अब क्या करती है 5 लिखता हूte ओ यहाँ पर मैं और 2 का power 0 होगा तो 1 हो जाएगा और देखें यहाँपर 2 का पावर 1 है तो 2 और देखें 2 का पावर 2 है तो 4 और 2 का पावर 3 है तो 8 हो गया तो देखें 5 लिखता हूँँए यहाँपर 4 प्लस 2 6, 6 प्लस 1 7 तो 7 अपॉन 8 आपका answer हो गया तो option A आपका right answer हो गया है अगर आपको समझने में कुछ थोड़ा difficulty feel हुआ है तो कोई बात नहीं next sum इसी type का लेके आता हूँ मैं जिससे आपका concept में clear कर पाऊँ चलिए दोस्ता अब आपके लेके आँ देखिए type 4 में question number second लेके आँ जिससे आपका concept में clear कर पाऊँ इससे पहले वाले sum में अगर clear नहीं हुआ तो कोई बात नहीं ये वाले sum में guarantee से clear हो जाएगा आपको ध्यान रखना जब भी ऐसा sum दिया जाए और infinity नहीं दिया होगा तो क्या करना है simple trick follow करना है आपको यहाँ पर देखे 7 7 दिया है तो आपको यहाँ पर 7 लिखना है उसके बाद ध्यान रखना है यहाँ पर देखे cube root दिया है इससे पहले वाले sum में square root दिया था तो यहाँ पर 2 लिखा था आपने यहाँ पर cube root दिया है तो आप यहाँ पर 3 लिखोगे उसके बाद ध्यान रखोगे यह cube root जो है कितने times है तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4 times हो तो यहाँ पर आप 4 लिख लोगे उसके बाद क्या करोगे देखिए 3 power 3 लिखेंगे और कहा तक जाएंगे 0 तक जाएंगे तो plus 3 power 2 plus 3 power 1 plus 3 power 0 clear हो गया उसके बाद क्या करोगे देखिए इसको simplify करोगे 3 power 0 मतलब क्या होता है 1 होता है 3 power 1 मतलब 3 होता है उसके बाद 3 power 2 मतलब यहाँ पर 9 होगा और 3 power 3 मतलब 27 होगा और साती साथ देखिए 3 power 4 मतलब 3 थरिज़ा 9, 9 थरिज़ा 27 और 27 थरिज़ा कितना होता है 81 होता है उसके बार देखें यहाँ पर 9 प्लस 1 10 हो जाएगा और 3 प्लस 27 कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा दोनों को प्लस कर दोगे तो आपका 40 हो जाएगा तो यहाँ पर 40 अपॉन 81 होगा जिससे आपका आंसर जो है option C आपका right आंसर हो जाएगा तो उमीद करता हो कि हर एक चीज़ clear हो गया होगा आपको अब देखें नया type start करते है type 5 start करते है अब आपके लेके आँ देखें बहुत ही important type लेके आँ यह type जो एब बहुत ही important type है आप देख से तो यहाँ पर क्या दिया है if y equal to root 3 plus root 3 plus root 3 dot dot infinity दिया है और y की value निकालने बोला है तो आप अगर ध्यान से दिखोगे तो आपको कुछ similar लगेगा type 1 की तरह लगेगा लेकि type 1 में क्या होता था exactly यही question होता था जो number होते थे वो number का factor easily निकाल पाते थे लेकिन अब ऐसा number दिया है जिसका factor आप निकालने पाओगे तो आप यहां पर लिखोगे 3 लिखोगे उसके बाद देखिए अगर plus हो plus हो तो आगे जाओगे आप अगर minus हो तो आप पीछे आओगे clear हो रहा है क्या आगे क्या पीछे समझाता हूं देखिए यहां पर 3 है तो यहां पर plus दिया हुआ है तो आगे बढ़ना है तो आप लिखोगे यहां पर 4 लिखोगे ठीके उसके बाद क्या लिखोगे 5 लिखोगे उसके बाद देखो 6 लिखोगे अगर यहां पर minus होता तो पीछे जाते हैं हम लो तो 3 है तो क्या करते हैं 2 लिखते फिर 1 लिखते फिर 0 लिखते clear हो रहा है अब क्यों लिखते हो reason बताता हूं देखिए यहाँ पर plus दिया है तो आगे जाओगे तो यह देखिए 4 4 का ऐसा आप factor निकालोगा जिसका difference 1 आसकता है नहीं हो सकता है कि 4 1 जा 4 होता है और 2 2 जा 4 होता है difference 1 नहीं होगा 5 का चेक के लिजिए 5 बेसा नंबर है जिसका factor जिसका factor निकालने पर difference 1 नहीं आएगा तो देखिए 6 देखोगे आप तो इसका जो factor देखिए 3 2 जा 6 है और इसका difference जो है 1 आता है तो आपका देखिए यही आपका answer हो जाएगा तो क्या लिख सकते है आप देखिए यह option B आपका right answer हो जाएगा 3 2 दिया है तो value क्या होगा 2 less than equal to y less than equal to 3 यह आपको लिख देना है तो बहुत ही simple trick है जिससे ऐसे difficult sum को आप easily solve कर सकते हो कोई फिकर मत करिए अगर यह sum में समझ नहीं आया तो और एक sum आपके लिख आ रहा हो जिसमें clear हो जाएगा चलिए शुरू करते है तो चलिए दोसरा अब आपके लेकिए और देखिए type 5 में question number 2 लेकिए और देखिए जिससे आपका answer इंदर clear कर पाओ और ऐसे number दिया जारे जिसका factor निकालनी पाओगे उसका difference 1 नहीं आ पाएगा तो आप trick क्या यूज करोगे देखिए यहाँ पर आप 7 लिख लोगे उसके बाद देखिए plus form में दिया है यहाँ पर plus दिया है तो plus देंगे तो आगे के number जाओगे अगर minus देंगे तो पीछे के number जाओगे clear हो रहा है यहाँ पर plus दिया क्या करेंगे 7 के बाद क्या आता है 8 आता है 8 के बाद देखिए 9 आता है clear हो रहा है और यह number क्यों लिखते है हम लोग क्योंकि ऐसे number लेना है 7 के बाद जिसका factor निकालने के बाद दो factor का difference 1 आ जाना चाहिए तो आप 8 करोगे तो 8 का factor निकालिए तो 4, 2s are 8 होता है difference 1 नहीं आ रहा है तो 9 में जाइए आप तो 3, 3s are 9 इसमें भी नहीं हो रहा है तो 10 में जाइए तो 10 के इंदर भी क्या है देखिए 2, 5s are 10, 5, 2s are 10, 10, 1s are 10 बिल्कुल नहीं हो रहा है तो 11 पे जाएए आप 11 पे जाओगे तो भी नहीं होगा तो क्या होगा देखिए 12 पे जाएए तो आपको क्या करना है ऐसा number चेक करना है जो number का factor का difference 1 आ जाए वही number को select कर लेना देखिए तो यहाँ पर 12 आ गया तो 12 का अगर factor करोगे अगर आप अगर तो 3, 4 जा 12 हो गया इन दोनों का difference क्या होगा 1 हो सकता है तो देखिए क्या करेंगे यह जो value जो होगा इसके बीच में आएगा तो 3 less than equal to y less than equal to 4 यह हो गया आपका answer आप देख सकते हैं option C आपका right answer हो गया है simple logic है अगर आपको यहाँ minus दिया हो तो क्या करते हो देखिए minus दिया हो तो बता रहता हूँ आपको देखिए इसी सम्में बता रहता हूँ ध्यान दीजेगा देखिए minus दिया हो तो आप क्या करते है 7 के बाद क्या आता 6 होता तो यहाँ पर अगर प्लस की जगाँ पर माइनस दिया होता तो 7 के पीछे जाते हैं हम लोग माइनस दिया है तो तो देखिए 6 है 7 के बाद 6 ही नमबर है तो 6 का फेक्टर निकाल लिए तो 3 2 जा 6 होता है तो इसका difference 1 होता है तो value क्या होगा 3 less than equal to x less than equal to 2 क्योंकि देखिए छोटा नमबर आगया आएगा और बड़ा नमबर पीछे आएगा तो ऐसे आपको adjust करना है तो चलिए दोस्तों अब आपके लेकिया हो देखिए आखरी टाइप लेकिया और टाइप 6 यहां पर 3 power square दिया है जब भी ऐसे question दिया जाएगा जो base जो होता है यही आपका answer होता है मतलब क्या होगा x का value जो होगा वो 3 होगा तो 3 power 1 मतलब क्या होता है 3 होता है तो option B आपका right answer हो गया है चलि और एक question लेकिया आता हूँ इसी type में जिससे आपका concern एकदम clear हो पाए चलि यह शुरू करते है अब मैं आपको सिखा रहा हूँ देखिए type 6 पे question वा second सिखा रहा हूँ देखिए second में क्या लेकिया हो same type question है इसमें first question करा चुका हूँ आपको मैं ये question में वैसे ही करना है क्या करोगे देखिए यहाँ पर 2 cube दिया है और इस 4 को simplify करोगे तो क्या होगा 2 का power 2 लिखोगे 2 का power 2 क्या होता है 4 होता है यहाँ पर देखिए 2 का power cube और 2 का power 2 हो रहा है क्या हो रहा है ध्यान देदिया आपने अब देखिए जो भी base होगा वो ही आपका answer हो जाएगा देखिए ये option आपका right answer हो गया है तो इस वीडियो में इतना ही ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमें के बताईए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना भूले और जितना हो सके इस वीडियो को पर दोस्तों करें शेयर कीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस कर लेना और आल क्लिक कर देना तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दूआ में रखना